Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह बारहवां practice सेट है। जैसा कि MP work two Uttar Pradesh TGT PGT UPLTGREAD BPSC tre4 सभी के लिए मैं डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करा रही हूँ। और ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं, वो सभी क्वेश्चंस हैं। इसको पूरा करने के बाद मैं लेंदी टाइप के क्वेश्चंस, भले कम ही क्वेश्चंस होंगे, ऐसे प्रकार के क्वेश्चंस हल कराऊंगी। आप टेंशन न लीजिए, बस डेली बेसिस पे बने रहिए और अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। सबसे पहले दोस्तों, जो आपका पार्ट नंबर ग्यारह है, उसमें जो आठवां क्वेश्चन है, बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत कब हुई? वहाँ पे बेसबॉल वर्ल्ड सीरीज था, जिसको मैंने बेसबॉल की जगह बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज टाइप कर दिया है गलती से। तो वहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज है उन्नीस सौ पचास से स्टार्ट हुआ एंड जो बेसबॉल वर्ल्ड सीरीज है उन्नीस सौ तीन में स्टार्ट हुआ। तो उस मिस्टेक को इसी तरह कोई क्वेश्चन पे यदि मिस्टेक हो जाता है, आप कमेंट करते हैं तो उसको मैं अगले वीडियो में ज़रूर सुधार दूंगी। आप टेंशन न लीजिए, किसी क्वेश्चन में डाउट नहीं रह जाएगा। तो याद रखिएगा, बास्केटबॉल वर्ल्ड सीरीज उन्नीस सौ पचास और बेसबॉल वर्ल्ड सीरीज उन्नीस सौ तीन। तो वो आठवां नंबर क्वेश्चन जो ग्यारह नंबर पार्ट में है उसको आप कंफर्म कर लीजिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन है, खेल उपकरण का क्रय करते समय आप किन बातों का विशेष महत्व या ध्यान रखेंगे? तो दोस्तों, कोई भी खेल उपकरण आप खरीदेंगे, सबसे पहले आप देखेंगे कि हमारे पास बजट कितना है और उस बजट में क्या गुणवत्तापूर्ण बजट, अ, जो आपका उपकरण है मिल सकता है कि नहीं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। गुणवत्तापूर्ण बजट के अनुसार गुणवत्ता देखेंगे और बजट के अनुसार आदेश न्यायोचित होना चाहिए। ठीक है, तो quality should be per budget and under should be justified. आप जस्टिफाइड है कि नहीं, आपके बजट कितना है उसके अकॉर्डिंग आपका गुणवत्तापूर्ण मिल रहा है कि नहीं, ये भी सभी चीज़ें जांच के तब लेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, बास्केटबॉल में एक और एक का नियम कब लागू होता है? When does the one and one rule apply in basketball? तो दोस्तों, बास्केटबॉल में वन और वन का नियम कब लागू होता है? तो बास्केटबॉल में जो वन और वन का नियम लागू होता है वह ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा, एक टीम के सातवां फाउल होने पूरा होने पर। क्योंकि अगर किसी टीम के खिलाड़ी से अर्धपारी में सात व्यक्तिगत फाउल या टेक्निकल फाउल हो जाए तो उसके पश्चात की सभी त्रुटियों पर एक और एक का नियम लागू होता है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किस वर्ष हुआ और इसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों आप सबको पता है, in which year was the Indian Olympic Association यानी I O A formed, who has its first president. तो आप सबको पता है 1927 में इसकी स्थापना किया गया और इसके प्रथम अध्यक्ष थे डॉक्टर दोराबजी टाटा के टाटा और वर्तमान अध्यक्ष हैं पीटी उषा, जो आईओए की महिला पहली महिला अध्यक्ष बनी हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से कौन सी टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत नहीं है? Who has the following tennis tournament is not a part of grand slam. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं टेनिस के एक साल में चार टूर्नामेंट होते हैं जिसे हम ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट कहते हैं, जो Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open होता है। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया यूएस ओपन है, विम्बलडन ओपन है, फ्रेंच ओपन है, बट आपका स्वीडिश ओपन नहीं है। ठीक है, तो जो आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन है हर साल जनवरी के महीने में हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, जो 1905 से खेला जा रहा है। यह विक्टोरिया के मेलबोर्न पार्क में खेला जाता है। जो फ्रेंच ओपन है जैसे लाइन से खेला जाता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विम्बलडन ओपन, फिर यूएस ओपन। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 से शुरुआत हुआ, फ्रेंच ओपन अठारह सौ इक्यासी से शुरुआत हुआ, विम्बलडन ओपन 1877 से एंड यूएस ओपन अठारह सौ इक्यासी से। ऑस्ट्रेलियन ओपन आपका जनवरी के मध्य माह में खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर, फ्रेंच ओपन मई जून में खेला जाता है क्ले कोर्ट एंड मिट्टी के बजरी के कोर्ट पर, एंड विम्बलडन ओपन जो इंग्लैंड की है, जो सबसे पुराना टेनिस का सर्वश्रेष्ठ प्रति प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम है, अठारह सौ सतहत्तर से खेला जा रहा है, जो जून जुलाई महीने में ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। चौथा है यूएस ओपन जो अमेरिका में खेला जाता है, अठारह सौ इक्यासी से खेला जा रहा है, अगस्त सितंबर के महीने में हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। यानी कि Australian Open, US Open hard court पर, विम्बलडन ओपन ग्रास कोर्ट पर, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता अठारह सौ सतहत्तर में विम्बलडन ओपन इंग्लैंड है, सबसे पुराना टेनिस का सर्वश्रेष्ठ प्रतियोगिता। और सबसे उसके बाद आपका अठारह सौ इक्यासी में यूएस ओपन आया। ठीक है, लेकिन साल में जो क्रम वाइज कराया जाता है तो पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विम्बलडन ओपन, फिर यूएस ओपन कराया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जिम्नास्टिक के लिए पैरेलल बार का जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? The height of parallel bar for gymnastic from the ground. दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जो अब जिम्नास्टिक होता है उसका जो जिम्नास्टिक हॉल होता है, जिम्नेजियम हॉल साठ गुणे तीस मीटर का होता है। और पुरुषों के लिए छः उपकरण होते हैं और महिलाओं के लिए चार, जो आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक यानी कलात्मक जिम्नास्टिक होता है। पुरुषों के लिए छः उपकरण होते हैं, जैसे कि हमने आपको ट्रिक बताया हुआ है, जिम्नास्टिक वाले वीडियो को देखेंगे तो आपको सभी चीज़ें मालूम हो जाएंगी। पुरुषों के लिए ट्रिक बनाया हुआ है रुपवा हफलोफा, यानी कि रू से रोमन रिंग, प से पैनल बार, वा से वाल्टिंग हॉर्स, हर्स से हॉरिजॉन्टल बार, फ्लो से फ्लोर, अपा से पामिल हॉर्स। ये छः जो है पुरुषों के अंतर्गत आती हैं और चार महिलाओं के अंतर्गत। चार महिलाओं के अंतर्गत है फुआ सी वे, फुआ से फ्लोर, सी से वा से वाल्टिंग हॉर्स, सी से सिमेट्रिकल या अनइवन बार, वे से बैलेंसिंग बीम। ठीक है, ये महिलाओं के अंतर्गत आती हैं। तो जिम्नास्टिक के लिए जो पैरल बार होता है उसकी जो ऊंचाई होती है, या क्या पूछा है यहाँ पे, जमीन से ऊंचाई, वो छः फुट छः इंच यानी कि 125 या सेंटीमीटर या यहाँ पे दो मीटर होता है दोस्तों। तो दो मीटर यानी कि दो मीटर का मतलब 200 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आपका 200 सेंटीमीटर प्लस होता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्राचीन ओलंपिक खेल के बारे में कौन सा कथन असत्य है? Which statement about the ancient Olympic games is false. तो आपको जो फॉल्स है उसको आपको ढूंढना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पंजीकरण के पश्चात प्रतियोगी अपना नाम वापस नहीं ले सकता है, एकदम राइट है। जो प्राचीन ओलंपिक खेल में जो एक बार पंजीकरण अपना रजिस्ट्रेशन करा लेता था वो पुनः अपना नाम वापस नहीं ले सकता था, उसको करना ही होता था। बी है दास जो है ओलंपिक खेल में भाग नहीं ले सकते थे, ये भी राइट है। सी है केवल यूनानी इसमें भाग ले सकते थे, जो प्राचीन ओलंपिक था जो सात सौ छिहत्तर से तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुए थे बारह सौ वर्ष तक। और फिर तीन सौ चौरानवे में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इसको रोक लगा दिया था। फिर चार सौ छब्बीस ईस्वी में थियोडोसियस सेकेंड ने इसके स्टेडियम को ही ध्वस्त करा दिया था। तो दोनों याद रखिएगा, तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने रोक लगाया था और स्टेडियम को नष्ट किसने करवाया था? थियोडोसियस सेकेंड ने चार सौ छब्बीस ईस्वी में। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी है, औरतें ओलंपिक खेलों में भाग ले सकती थी। नहीं दोस्तों, औरतें जो है ओलंपिक खेलों में भाग नहीं ले सकती थी, यहाँ तक कि खेलों को प्रतियोगिता को देखने तक का अनुमति नहीं था। लेकिन इस नियम को तोड़ा था एक फेरानाइस नाम की महिला जो अपने पुत्र पीसीडोरस जो बॉक्सिंग खिलाड़ी था उसके प्रतियोगिता में भाग लेते हुए देखने के लिए इस नियम को तोड़ा था। और एक डेमेट्रा नाम की पुजारी होती थी जो एक ही स्त्री होती थी जो खेलों के अंदर जा सकती थी, याद रखिएगा। ठीक है, यहाँ पे औरतें ओलंपिक खेलों में भाग नहीं ले सकती थी, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, मांसपेशियों के संकुचन में जब मांसपेशी छोटी हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? कमजोर छोटी हो जाती है अभ्यास की कमी के कारण, तो उसको हम एट्रोफी या डिस्ट्रॉफी कहते हैं। लेकिन यहाँ पे पूछा कुछ और है, यहाँ पे ये muscles shorten during muscles contraction, मतलब मसल्स कंट्रक्शन के समय मांसपेशी संकुचन में, तो यहाँ पे जो आइसोटोनिक एक्सरसाइज होता है, जिसे हम आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब सना तनाव या सेम तनाव होता है, मांसपेशियाँ छोटी बड़ी होती है। दो प्रकार का होता है आइसोटोनिक कंट्रक्शन, जो कंसेंट्रिक कंट्रक्शन और इसेंट्रिक कंट्रक्शन होता है। कंसेंट्रिक जब मांसपेशी छोटी लंबाई में होती है तो उसे हम कंसेंट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं, जब लंबाई में बड़ी होती है तो उसे इसेंट्रिक कहते हैं, जस्ट उल्टा। तो यहाँ पे मांसपेशी छोटी हो जाती है तो इसे हम कंसेंट्रिक कंट्रक्शन कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, लाल रक्त कणिकाओं में कौन सा तत्व ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड को वाहक का कार्य करता है? तो दोस्तों आप सबको पता है, which element red blood cells act as a carrier of oxygen and carbon dioxide, तो ये होता है आपका हीमोग्लोबिन। जो आरबीसी में होता है, हीमोग्लोबिन के कारण ही जो रक्त का रंग लाल दिखाई देता है। प्रति सौ ग्राम जो है सौ एम एल रक्त में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है और जो एक ग्राम हीमोग्लोबिन होती है वो one point three four M L oxygen को लेकर अपने साथ जाती है, यानी कि सौ ग्राम में या पंद्रह सौ एम एल, पंद्रह सौ ग्राम में बीस ग्राम जो है हीमोग्लोबिन लेकर के जाती है। ठीक है, जबकि रक्त में पाए जाने वाले सत्तर परसेंट सी ओ टू का जो परिवहन होता है बाइकार्बोनेट के रूप में किया जाता है। याद रखिएगा, इसके बारे में आप श्वसन तंत्र जो मैंने वीडियो बनाया हुआ है वहाँ पे जाके देखिए, सभी चीज़ें आपको कंफर्म हो जाएंगी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फुटबॉल के बारे में कौन सा कथन कौन सा कथन इसमें सत्य है? तो क्वेश्चन थोड़ा डाउट में लग रहा है दोस्तों, कौन सा कथन सत्य है? हाँ, इसमें देखना है आपका which statement about football is true, क्या ट्रू है, क्या इसमें सत्य है, उसको आपको देखना है। सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन में चारों ऑप्शन पढ़ना पड़ता है। पहला ऑप्शन है ए, कॉर्नर किक के समय विपक्षी किसी भी दूरी पर खड़े हो सकते हैं। नो दोस्तों, ऐसा बात नहीं है। कॉर्नर किक के समय विपक्षी किसी भी दूरी पर खड़े नहीं हो सकते, फिर दोनों टीमों के खिलाड़ी कम से कम दस गज की दूरी पर खड़े होते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है कि फुटबॉल मैच में एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है, तो बात सही है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी ही सत्य हो जाएगा। फुटबॉल फुटबॉल मैच में एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है। ठीक है, यह है कि थ्रो इन के से सीधे गोल किया जा सकता है, नहीं, थ्रो इन से सीधे गोल नहीं किया जा सकता, जबकि किक ऑफ से किया जा सकता है, जबकि यहाँ पे लिखा है नहीं किया जा सकता। ठीक है, यहाँ पे option number B right answer होगा कि फुटबॉल मैच में एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है।
क्वेश्चन नंबर दस है, वॉलीबॉल मैच में एक से चार सेट तक प्रति टीम कितना टाइम आउट कितने समय के लिए ले सकती है? दोस्तों वॉलीबॉल खेल में जो है टाइम आउट जो होता है, एक टीम को एक सेट में दो टाइम आउट तीस तीस सेकेंड का मिलता है, जो सर, जो खेल रुकने या सर्विस ब्रेक होने पर दिया जाता है। तो एक टीम को एक सेट में तीस तीस सेकेंड का दो टाइम आउट दिया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो टाइम आउट प्रति सेट तीस सेकेंड का। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। और इसमें साठ सेकेंड का टेक्निकल टाइम आउट दिया जाता है, याद रखिएगा, साठ सेकेंड का टेक्निकल टाइम आउट दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, फुटबॉल की खेल में जब अतिरिक्त समय देने के बाद मैच का कोई निर्णय नहीं निकलता तो रेफरी निम्न में से किसके द्वारा मैच का फैसला करवाता है? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं फुटबॉल मैच जो है वो नब्बे मिनट का होता है, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो हाफ और पंद्रह मिनट का मध्यांतर होता है। उस कंडीशन में जो जब कोई निर्णय नहीं निकलता है तो उसको खेल निर्णय निकालने के लिए पंद्रह पंद्रह मिनट यानी तीस मिनट का एक अतिरिक्त समय दिया जाता है। उसमें भी अगर निर्णय फैसला नहीं होता है तो पेनाल्टी किक के द्वारा निर्णय लगाया जाता है, पाँच पाँच पेनाल्टी किक दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद जो निर्णय निकलता है वो विजेता होता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, आधुनिक बास्केटबॉल का आविष्कार निम्न में से किसने किया? आप सबको पता है दोस्तों, जेम्स नेस्मिथ ने अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में अमेरिका में आधुनिक बास्केटबॉल की आविष्कार किया था, जबकि वॉलीबॉल के अठारह सौ पंचानवे में विलियम जी मोर्गन ने किया था। क्वेश्चन नंबर तेरह है, बारामती स्टेडियम कहाँ स्थित है? आप सबको पता है यह कटक उड़ीसा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत का सर्वाधिक प्राचीन फुटबॉल क्लब कौन सा है? तो which is the oldest football club in India? तो इंडिया की बात बोला है तो इंडिया में सबसे प्राचीन फुटबॉल क्लब जो है वह है आपका, विश्व की पूछेगा तो शेफील्ड फुटबॉल क्लब पहला, जो 24 अक्टूबर सत्रह सौ सत्तावन इंग्लैंड में स्थापित किया गया। क्योंकि भारत का पहला क्लब जो है डलहौजी क्लब है, 1880 पश्चिम बंगाल कोलकाता में बनाया गया। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा डलहौजी क्लब। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि स्टर्नम कहाँ पर स्थित है? Where is the sternum located? आप सबको पता है स्टर्नम जो है आपके वक्ष यानी कि इन द चेस्ट पर होती है, जिसमें दोनों तरफ से बारह बारह जोड़ी पसलियाँ जुड़ी रहती हैं। और इसके तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लैडियोलस, टीजीफाइड, ठीक है। और जो ऊपर वाला भाग होता है मैनुब्रियम, और दोनों से हसुलिया यानी कि जो आपका क्लेविकल हड्डी होती है जाकर के स्टर्नम से मिलती है, कंधों से मिलती हैं, इस कंधास्थि से, स्कैपुला से। और जो मध्य वाला भाग होता है ग्लैडियोलस, उसे दोनों ओर बारह बारह पसलियाँ जुड़ी होती हैं। जो नीचे वाला भाग होता है जीफाइड, उसमें आंतरिक अंग जैसे कि अग्नाशय, अमाशय उसके नीचे होती हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे मिलान आपको करना है। यहाँ पे आपको देखना है कि मलेरिया जो है किससे फैलता है। आपको पता है मलेरिया जो है प्रोटोजोआ यानी कि परजीवी से फैलता है, और जो आपका मादा एनाफिलीज मच्छर काटने से फैलता है, तो ए का वन ही हो जाएगा, ठीक है। टीबी जो है ट्यूबरकुलोसिस माइक्रोबैक्टीरियम जो टीबी होता है वो किससे फैलता है? ट्यूबरकुलोसिस, इसको हम क्षय रोग भी बोलते हैं, और यह बैक्टीरिया से फैलता है। तपेदिक भी इसको बोला जाता है और ट्यूबरकुलोसिस टीबी बोला जाता है। माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है। तो यहाँ पे टीबी हो जाएगा आपका बैक्टीरिया, यानी कि बी का बी का आपका थ्री हो जाएगा, बी का थ्री। एंड खसरा यानी खसरा जो होता है आपका ये विषाणु द्वारा यानी वायरस द्वारा फैलता है, ठीक है, टोंगा वायरस के द्वारा। तो यहाँ पे खसरा आपका हो जाएगा फोर, सी का फोर। मधुमेह यानी डायबिटीज आप सबको पता है, यह इंसुलिन की कमी से होता है, तो डी का आपका हो जाएगा टू। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि मोटर घटक स्ट्रेंथ के लिए निम्न में से कौन सी प्रशिक्षण विधि अपेक्षित है? Which of the following training method in required for motor component strength. दोस्तों मोटर कंपोनेंट स्ट्रेंथ में आपका यहाँ पे आ जाता है प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज। जैसे कि प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज क्या होता है, इसमें जंप करना होता है, इसमें गति और शक्ति दोनों का प्रयोग होता है, विस्फोटक शक्ति के अंतर्गत आता है प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज। वास्तव में इस प्रकार के व्यायाम में तीव्र और शक्तिशाली गतिविधियों को शामिल किया जाता है, जिसे लाइन से बेंच रख दिया जाता है, उस पर से जंप करके नीचे आ, आते हैं, फिर ऊपर जंप करते हैं, फिर नीचे आते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, हॉकी स्टिक में होता है। दोस्तों हॉकी स्टिक के तीन भाग होते हैं हॉकी नियमों के अनुसार। अभी तक हॉकी स्टिक को तीन भागों में जैसे कि बांटा गया है, हेड, हैंडल एंड स्प्लाइस। तो यहाँ पे हेड और हैंडल आपका राइट आंसर हो जाएगा, हैंडल और हेड, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सतत प्रशिक्षण की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? The concept of continuous training method was introduced by. तो दोस्तों कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड की खोज डॉक्टर अर्नेस्ट वान वाकेन ने 1920 में किया था। और जैसे कि आप जानते हैं जो आपका सहनशीलता है इसको डेवलप करने की तीन विधियाँ, चार विधियाँ होती हैं, continuous method, interval method, repetition method, competition method. तो कॉन्टिन्यूअस मेथड की खोज अर्नेस्ट वान वाकेन ने 1920 में किया था और फॉर्टलेक मेथड की खोज उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने किया था सहनशीलता बढ़ाने के लिए ही। इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज 1920 में रेंडले व गर्चलर विकलर ने किया था, जो गति सहनशीलता बढ़ाता है। और सर्किट ट्रेनिंग की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में एंडरसन एंड मॉर्गन ने शक्ति सहनशीलता बढ़ाने के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर बीस है, वॉलीबॉल में हॉल की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऊंचाई कितनी होती है? Which of the current height in volleyball and international level. तो दोस्तों वॉलीबॉल में हॉल की ऊंचाई इंटरनेशनल लेवल पर जो इंडोर हॉल होता है साढ़े बारह मीटर होता है, जबकि आपका बैडमिंटन जो होता है उसको नौ मीटर होता है, बास्केटबॉल सात मीटर होता है। तीनों चीज़ें की याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वॉलीबॉल में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो दोस्तों वॉलीबॉल में जो महिलाओं की नेट की ऊंचाई होती है 2.24 मीटर होती है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई 2.24 मीटर, अन्य पुरुषों के लिए 2.43 मीटर। ठीक है, महिलाओं के लिए कितना होता है? 2.43 मीटर। क्वेश्चन नंबर बाईस है, खेल का मनोरंजन सिद्धांत किसने दिया? तो आप सबको पता है, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, G W Patrick. Question number तेईस है, मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? तो आप सबको पता है दोस्तों, बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर। कितना है? बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर, यानी कि छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज की दूरी पर दूरी का होता है। और जो शुरुआत होती है ट्रैक का एक चक्कर लगा के होता है और बाकी शेष दौड़ पक्की सड़क पर होता है। इस दौड़ पर में अधिकतम स्थानों पर अल्पाहार लिया जा सकता है। अल्पाहार का पहला केंद्र ग्यारह किलोमीटर यानी सात मील की दूरी पर और उसके बाद सभी अल्पाहार केंद्र पाँच किलोमीटर यानी तीन मील की दूरी पर होता है। अल्पाहार केंद्र पर खिलाड़ी जल लेकर अपना शरीर स्पंज कर सकता है, छिड़क सकता है।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किस राज्य में क्रीड़ा विश्वविद्यालय स्थित है? Which of which state is the sports university located? आपको पता है Lakshmibai college of physical education कहाँ पे है? भारत की प्रथम राष्ट्रीय विश्वविद्यालय Physical Education की है Lakshmibai college of physical education Madhya Pradesh, जो उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थापित हुआ। एंड भारत में प्रथम शारीरिक शिक्षा विद्यालय या महाविद्यालय कब स्थापित हुआ? तो उन्नीस सौ बीस में Y M C A college of physical education S C Beck ने किया था, जो कि राष्ट्रीय कहेगा तो आपका Lakshmibai college of physical education. Question number पच्चीस है, बास्केटबॉल खेल क्षेत्र के केंद्रीय वृत्त में बाल उछालने को क्या कहते हैं? तो बास्केटबॉल खेल क्षेत्र में केंद्रीय वृत्त में जो बाल उछालते हैं उसे हम कहते हैं जंप बॉल। ठीक है, उसे हम जंप बॉल कहते हैं। और बास्केटबॉल शुरू में होता है जंप बॉल से, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, शिविर का अनुशासन होता है तो discipline of the camp, camp यानी शिविर का अनुशासन जो है कठोर होता है, उसको नियम पालन करना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एथलीट अपने जूते में अधिक से अधिक कितने लंबे स्पाइक्स का प्रयोग कर सकता है यदि सतह जो है सिंथेटिक हो? तो जब synthetic track, what is the maximum length of spike an athlete can use in his shoes if the surface is synthetic? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो स्पाइक का प्रयोग किया जाता है, कील जो होता है जूते के नीचे, वो आपके घर्षण बढ़ाने के लिए होता है। यानी ट्रैक एंड फील्ड में जूते में ज़्यादा से ज़्यादा कितने स्पाइक यानी कील हो सकते हैं? तो ग्यारह, ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह कील हो सकते हैं। लेकिन सिंथेटिक ट्रैक पर ऊंची कूद और जेवलिन थ्रो को छोड़कर अन्य स्पर्धा के लिए जूतों के जो स्पाइक यानी कील होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी लंबाई जो है नौ एम एम होती है। कितनी होती है? नौ एम एम। जबकि ऊंची कूद और जेवलिन थ्रो में सिंथेटिक ट्रैक पर बारह एम एम होता है, जबकि नॉन सिंथेटिक ट्रैक के में सभी स्पर्धाओं के लिए पच्चीस एम एम होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, यदि किसी बालक द्वारा एक खेल में वीरता का अभिनय किया जा रहा जाता है तो यह किस प्रकार के खेल में आता है? तो दोस्तों वीरता एक क्या है? आपके इमोशन है। ठीक है, if a child shows bravery in a game then it which type of game. तो दोस्तों यह हम हमारा संवेगात्मक खेल यानी कि इमोशनल गेम के अंतर्गत आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, लाल तंतु से बनी स्लो ट्विस्ट मांसपेशियां उपयुक्त होती हैं। Slow twitch muscles made of red fibre are suitable for. तो आपको पता है हमारे मांसपेशी तंतु दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. जो रेड मसल फाइबर होती है वह स्लो ट्विस्ट होती है, धीरे धीरे संकुचित होती है। ठीक है, रेड मसल फाइबर जो होती है धीरे धीरे संकुचित होती हैं और ये सहनशीलता के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं। तो यहाँ पे सहनशीलता आपका राइट आंसर हो जाएगा। सहनशीलता यानी एरोबिक क्षमताओं के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं। जब शरीर लंबे समय तक थकान और पैदा करता करने वाले कार्य जैसे होते हैं, ये मांसपेशियां ऑक्सीजन की अनुकूलतम आपूर्ति बनाए रखने के कारण अधिक सहनशीलता प्रदान करती हैं। ठीक है, और जो आपका वाइट मसल फाइबर सफ़ेद तंतु होता है वो फास्ट जल्दी जल्दी संकुचित होता है। वो अनएरोबिक क्रिया स्ट्रेंथ वाले गेमों में, बहुत ज़्यादा शक्ति लगाने वाले खेलों में उपयुक्त होती है। याद रखिएगा, जैसे सौ इस सौ मीटर स्प्रिंट हो गया, भारोत्तोलन हो गया, इसमें आपका वाइट मसल फाइबर काम करेगा। जबकि सहनशीलता वाले जैसे कि आपका मैराथन दौड़ हो गया, इसमें रेड मसल फाइबर कार्य करेगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, नेतागिरी के गुण प्राप्त करने का सबसे उत्तम साधन क्या है? The best way to acquire leadership qualities. तो दोस्तों कैंप का प्रबंधन करना, क्योंकि कैंप का जो अनुशासन होता है वो कठोर होता है और इसमें डिसिप्लिन सीखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, निम्न में से किसने मनोविज्ञान को परिभाषित करते हुए कहा है कि मानव के व्यवहार तथा संबंधों का अध्ययन करना मनोविज्ञान है? तो व्यवहार संबंध जहाँ भी बात आए वहाँ क्रो एवं क्रो की परिभाषा हो जाती है दोस्तों, याद रखिएगा। मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान कहा गया, फिर मन का विज्ञान, फिर चेतना का विज्ञान, फिर व्यवहार का विज्ञान। वर्तमान में इसको व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, योग कर्मसु कौशलम परिभाषा किसने दी है? यानी कर्म करने की कुशलता ही योग है, इस परिभाषा को दिया है भगवत गीता में श्री कृष्ण ने, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, किस नॉकआउट पद्धति में पराजित टीम को दोबारा खेलने का अवसर मिलता है? सिंगल नॉकआउट में तो एक बार टीम हारती है, उसके बाद बाहर हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डबल नॉकआउट टूर्नामेंट हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो आपका नॉकआउट टूर्नामेंट होता है उसके बाद जब हारी हुई टीम होती है उसको सांत्वना देने के लिए सांत्वना या कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट होता है। और डबल नॉकआउट टूर्नामेंट या डबल एलिमिनेशन में क्या होता है कि प्रत्येक टीम दो बार पराजित होने पर ही टूर्नामेंट से बाहर होती है। यानी सिंगल नॉकआउट विजेता को वास्तविक विजेता तय करने के लिए कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट के विजेता के साथ खेलना पड़ता है और उसमें जो विजेता होता है उसे वास्तविक विजेता कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन कि विशेष शिक्षण विधि का उपयोग किस पर निर्भर करता है? The use of particular teaching method depends on what. तो दोस्तों विशेष शिक्षा पद्धति जो होता है वो अध्यापक की कुशलता पर निर्भर करता है, इफिशियंसी ऑफ द टीचर. यानी कि योग्य अध्यापक पिछड़े हुए बालकों को ऐसी परिस्थितियों में रखता है जिनमें वे सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इससे उनमें आत्मविश्वास यानी सेल्फ एस्टीम बढ़ता है और वे क्रमशः और भी कठिन परिस्थितियों में सफल हो सकते हैं। अतः पिछड़ेपन के सुधार में अध्यापक की जो योग्यता और व्यवहार का विशेष महत्व होता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में चौंतीस क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी क्वेश्चंस में डाउट होगा, कमी होगा, कमेंट में जरूर कहिए दोस्तों। कमेंट करने से उस क्वेश्चन में सुधार होता है और हम उसको क्लियर कर लेते हैं। तो हम सब मिल करके जो क्वेश्चन नहीं आएगा उसको हल करेंगे, लेकिन रुकेंगे नहीं। तो चलते हैं आज के वीडियो को समाप्त करते हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।